जय Hind to all my dear students and their respected parents. मैं अनुज चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं dreamers अकेडमी के ऑनलाइन पोर्टल पर। राउंड वन का जो सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट में एक्सेप्ट और कंसीडर करने की जो लास्ट डेट थी 12 अप्रैल, वो आपकी हो चुकी है, ठीक है। और अब बात आती है कि राउंड वन में जिन बच्चों को एडमिशन नहीं मिला है या जिन बच्चों ने रिकंसीडर किया है उन्हें कितना और वेट करना चाहिए। दूसरा, आज का, आज की वीडियो का सबसे पहला पॉइंट ये होगा कि सर राउंड टू और राउंड थ्री कब स्टार्ट होने वाले हैं, क्योंकि यही राउंड जो है वो मेन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थर्ड राउंड के बाद में गवर्नमेंट Sainik school की सीट फिल होती चली जाएंगी। तो जिस कैटेगरी की सीट फिल, सीट फिल होती चली जाएंगी वो कैटेगरी फिर आपको अगले राउंड में मिलेगी ही नहीं। तो हम कितने समय तक राउंड का, किस राउंड तक का हम वेट कर सकते हैं, हम अपने बच्चों को जो अभी स्कूल में पढ़ रहे हैं वहां पे फीस सबमिट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या फिर हमें सारा इंतजार छोड़कर अपने बच्चे को जो आपका आरएमएस और Sainik school का एग्जाम आने वाला है उसकी तैयारी करा देनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सर ये राउंड होंगे कब कब। आपका राउंड वन में जो फीस सबमिशन की और जो लास्ट डेट है वो है आपका 27 अप्रैल, और 27 अप्रैल के 2-3 दिन में आपका अगला राउंड स्टार्ट हो जाएगा। तो मैंने कहा कि इस राउंड में e - Counselling में सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट आया था वो आया था 9 अप्रैल को, और ये एंड हो रहा है आपका 27 अप्रैल को। तो ये राउंड लगभग लगभग आपका 20 डेज तो अप्रोक्सीमेट ये हो गए। और इससे पहले वाला कि भैया आपको रजिस्टर करना है, ये करना है, वो करना है, वो दिन आपके अलग हो गए। तो अप्रोक्सीमेटली एक राउंड आपका 25 डेज का है। और अगर सेकंड राउंड आपका अप्रोक्सीमेट 29-30 अप्रैल या फिर 1 मई को स्टार्ट होता है तो ये राउंड भी सर लगभग लगभग आपका 25 मई तक तो खिंचेगा ही खिंचेगा, ठीक है। सेकंड राउंड आपका 25 मई तक हो गया, उसके बाद 2-3 दिन और लगा लीजिए आप। और जिस तरीके से एनटीए हिसाब से काम कर रहा है ना, वो 25 को 22 दिन की जगह मुझे लग रहा है कि 27-28 दिन ही हो सकते हैं। और ये मई का महीना इसमें चला गया, अप्रैल पूरा राउंड वन में चला गया, अप्रैल राउंड टू में आपका मई आ गया, और राउंड थ्री में आपका 20 जून या जून पूरा, ठीक है, 20 जून या जून पूरा आपका राउंड थ्री में चला आए, चला जाएगा। और अब आ जाएगा हमारा जुलाई, जहां से बच्चों को स्कूल वाले बिना फीस के बैठने भी नहीं देंगे। तो हमें इंतजार क्या करना है और कब तक करना है? तो सर आप अपने मार्क्स देखिए, देखो जो जितनी कट ऑफ आपकी जिस भी स्कूल में आपको एडमिशन लेना है, जितनी कट ऑफ राउंड वन की गई है उससे कुछ ना कुछ कट ऑफ कम राउंड टू में जाएगी, उससे कुछ ना कुछ कट ऑफ कम राउंड थ्री में जाएगी, उससे कुछ ना कुछ कम कट ऑफ राउंड फोर में जाएगी, राउंड फाइव में। कि सर इस बार तो आठ राउंड होने वाले हैं, आप कह रहे हैं इंतजार छोड़ दीजिए। अगर एक राउंड में पांच नंबर भी कम हो गई कट ऑफ तो एट फाइव या फोर्टी हो गए, यानी कि राउंड वन में और राउंड एट में फोर्टी नंबर का गैप आ सकता है। जबकि आप बोल रहे हैं वीडियो में कि भैया चालीस पचास नंबर से के गैप वाले बच्चों को उम्मीद छोड़ देनी चाहिए, ऐसा क्यों? मैं इसलिए ऐसा कर रहा हूं कि दो हज़ार तेईस में जब पिछली साल की आप कट ऑफ उठा के देखेंगे, मैंने वीडियो बना रखी है पिछले साल की कट ऑफ की, उसमें बहुत सारे ऐसे स्कूल थे जिसमें किसी पर्टिकुलर कैटेगरी की जो सीट्स थी वो सेकंड राउंड में ही फिल हो चुकी थी। यानी कि लास्ट ईयर राउंड चार हुए थे, लेकिन अगर वो सीट वहां पे सेकंड राउंड में ही फिल हो गई थी तो उस कैटेगरी के राउंड थर्ड और राउंड फोर हुए ही नहीं। यानी कि राउंड टू के बाद में उस कैटेगरी की उस स्कूल में एक भी एडमिशन ही नहीं हुआ, क्योंकि जो सीट थी वो राउंड टू में ही फिल हो गई। तो यहां पे round one, round two, round three ये प्राइम राउंड्स रहेंगे। यहां पे ऑलमोस्ट Sainik school की जो सीट्स हैं वो फिल हो जाएंगी आपकी, क्योंकि पिछली बार भी हुई थी। राउंड फोर, राउंड फाइव तक कुछ ही Sainik school जाएंगे जाएंगे तो, और जो बचे हुए राउंड है सर वो क्या करेंगे, वो आपके न्यू Sainik school में चलते रहेंगे, जहां पर आप कहते हैं कि सर यहां ये है, यहां ऐसा है, वहां वैसा है। तो इसलिए बोलता हूं कि आप अपनी कट ऑफ देखिए, आप, आप अपने मार्क्स देखिए, आपके मार्क्स आए कितने हैं, आप राउंड वन की कट ऑफ देखिए। अगर आपके मार्क्स और राउंड वन की कट ऑफ आप अपनी कैटेगरी के 33 के 33 सैनिक स्कूल्स की कट ऑफ एक पेज में लिख के वहां पे देखिए, जिन Sainik school में आपकी कट ऑफ कहीं पर भी ऐसा है कि सर मेरे मार्क्स से इस Sainik school की कट ऑफ 10 5 8 नंबर ज्यादा है तो मैं राउंड टू में इसका वेट कर सकता हूं। जिन बच्चों के मार्क्स और राउंड वन की कट ऑफ में 10 12 हद से हद 15 नंबर का फर्क है, ठीक है, तो वो 15 नंबर वाले थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। लेकिन अगर राउंड वन की कट ऑफ में गवर्नमेंट Sainik school में और आपके मार्क्स में 30 40 या 50 नंबर का फर्क है तो भैया उतनी कट ऑफ नीचे नहीं आने वाली, 50 नंबर तो देखो नहीं जाने वाली। पहले ही अगर राउंड की कट ऑफ 250 पे लगी है तो आप 200 तक कट ऑफ का इंतजार नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वहां पे सीट जो है वो भी तो फिल होना शुरू हो जाएंगी। ऐसा जरूरी नहीं है कि राउंड हर स्कूल में 8 होंगे। जिस स्कूल की कट ऑफ के हिसाब से जिस स्कूल की सीट्स फिल होती चली जाएंगी उस कैटेगरी के लिए उस स्कूल का नाम आना बंद हो जाएगा। तो जरूरी नहीं है कि सर 8 राउंड तक जाना ही जाना है, अगर उसकी सीट ही भर गई तो फिर वो राउंड में जाके फायदा क्या, उस स्कूल में एडमिशन ही नहीं होगा फिर। तो जिन बच्चों के मार्क्स 10 12 15 नंबर कम है वो वेट करिए, वो सेकंड या थर्ड राउंड में आपको उम्मीद है, लेकिन भैया उससे ज्यादा आप उम्मीद नहीं कर सकते। आपको अब करना क्या है कि ये बहुत लंबा समय खाने वाला है। एक एक राउंड अगर 25-25 दिन ले रहा है तो अभी सिर्फ एक राउंड भी पूरा नहीं हुआ है। अगर आप 8 राउंड की उम्मीद लगा के बैठे हैं और एक राउंड अगर 25 डेज का हो रहा है तो एट ट्वेंटी फाइव एट जा 200 दिन हो गए। 200 दिन छोड़ो, 150 दिन लगा लो, 150 दिन भी छोड़ो, 120 कितनी जल्दी करा लेगा एनटीए, कितनी जल्दी करा लेगा। 4 महीने हो गए और 4 महीने घर पे बच्चों को बिठाओगे बिना स्कूल भेजे कि सर यहां पे हम इसलिए वेट कर रहे हैं कि राउंड वन किसी राउंड में एडमिशन हो जाएगा, इसलिए यहां के स्कूल में नहीं भेजना है ताकि वहीं Sainik school में भेजेंगे।
फिर बाद में ये कॉल आएंगे कि सर हमारे बच्चे ने लास्ट के दो तीन महीने तैयारी की थी और तैयारी करने के बावजूद ये दो सौ बीस नंबर ले आया है दो तीन महीने के तैयारी में, अगर इसको दो तीन चार महीने और मिल जाते ना तो ये दो सौ साठ ले आता। अब वही वाली गलती फिर होने जा रही है। अभी तीन चार पांच महीने वेट करेंगे, तीन महीने चार महीने, और तीन या चार महीने वेट करने के बाद में फिर वो सितंबर अक्टूबर में आपके Sainik school के फॉर्म आ जाएंगे, आरएमएस के फॉर्म आ जाएंगे, उस समय फिर तैयारी करने लगेंगे। फिर दोबारा से वही होगा कि हमारे बच्चे को तीन चार महीने ही मिले थे इसलिए ये अब भी दो सौ बीस नंबर ले आया, अगर ज्यादा टाइम मिल जाता तो और ज्यादा नंबर लाते। ये समय है पिछली वाली गलती को ना दोहराने का। पिछली बार आपने तीन या चार महीने बिना पढ़े तैयारी करके आप अच्छे मार्क्स ले आए, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन दोबारा अगर मौका है आपके पास तैयारी करने का तो इस बार इंतजार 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 करने में वो वाला टाइम दोबारा से गंवाना नहीं है। नहीं तो पिछली साल की तरह इस बार भी यही होगी, वो तीन चार तीन महीने तैयारी करने के बाद, भैया तीन महीने में क्रैश कोर्स होता है, क्रैश कोर्स पे उन बच्चों पे डेवलपमेंट बहुत ज्यादा निखर के आते हैं वो बच्चे जिनका थोड़ा बेस स्ट्रांग होता है और उनको लास्ट के साठ, ठीक है, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी या नाइंटी डेज में वो अपनी प्रैक्टिस के साथ अपनी तैयारी को और उभार कराते हैं। जिनका बिल्कुल बेस जीरो है वो लास्ट के दो महीने में तैयारी कर लें और वो उस बच्चे से कंपीट करें जो एक साल से तैयारी कर रहा है, ये थोड़ा सा फिर मुसीबत हो जाएगा, वो भी तो एक साल से तैयारी कर रहा है। तो अगर आपके फर्स्ट राउंड की कट ऑफ में और आपके मार्क्स में तीस, चालीस या पचास नंबर का गैप है और सिक्स्थ क्लास के लिए, सिक्स्थ क्लास के लिए अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल दो हज़ार तेरह के बाद की, एक अप्रैल दो हज़ार तेरह से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह, इन इन डेट्स के बीच में अगर आपके बच्चे की किसी भी डेट ऑफ बर्थ है और क्लास नाइन्थ के लिए एक अप्रैल दो हज़ार दस से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार बारह के बीच की है, क्लास सिक्स्थ में अगर आपके बच्चे की डेट डेट ऑफ बर्थ इनके कहीं भी इसके बीच में है, तेरह के बाद या चौदह, दो हज़ार चौदह में है या नाइन्थ के लिए दो हज़ार दस से दो हज़ार बारह के बीच में है, तो आपके पास एक और मौका है Sainik school का भी और राष्ट्रीय military school का भी। पिछली बार की तरह लास्ट दो महीने में तैयारी करके कि दो महीने ही मिले थे इसलिए इतने अच्छे नंबर ले आया, नहीं तो और ज्यादा आते, वो वाला तैयार, वो वाला अपना माहौल ना बनाए बच्चे के साथ, ठीक है। इंतजार करने से एनटीए तो इस, इस हिसाब से इस बार काम कर रहा है कि इंतजार में तो पता नहीं कितना समय निकाल दे, इनका पता नहीं है। दोबारा से जिस दिन साइट बिजी हुई ना सेकंड राउंड में, उस दिन फिर छह सात में छह सात दिन कब जाते हैं, कब डिले होते हैं पता नहीं चलता, ठीक है। तो आप अपने बच्चे के साथ बैठिए, बच्चे को तैयारी कराइए, अपने साथ में अपनी आंखों के सामने बच्चे को रखिए और तैयारी के लिए आप हमसे ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों ही मोड से जुड़ सकते हैं। आपको किसी भी तरीके से आपको बहुत ही daily live plus recorded classes हैं जिसमें शाम को तीन बजे से छह बजे तक, ठीक है, बच्चे के पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लासेस हो गए, डाउट सेशन हो गए, सारे के सारे वो आपको क्लासेस यहाँ पे मिलती हैं। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन। आपको किसी भी तरीके की अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको जरूर ड्रॉप करिएगा। आज का सेशन हम यहीं स्टॉप करते हैं। जय हिंद, thank you, take care.